आजकल ब्यूटी पार्लर की दुकान में जा करके महिलाएं भी सुंदर रूप बनाती हैं, नवयुवक लड़के भी जा करके वहां सुंदर लाल बन जाते हैं और ये सुंदरी देवी बन जाती है। और ब्यूटी पार्लर में होता क्या है, थोड़ा बाल काट देते हैं, थोड़ा बाल मोड़ देते हैं, थोड़ा बाल ऊपर चढ़ा देते हैं, थोड़ा तुम्हारे गाल में रंग लगा देते हैं, थोड़ा पाउडर वाउडर झोंक दिया तुम्हारे मुंह के ऊपर, कहा ठीक है, बोले ठीक है, कहा 250 दे दो, बोले 300 ले लो, क्या बात है। <laughs> और वहां क्या करते ब्यूटी पार्लर में? ब्यूटी पार्लर की दुकान में केवल तुम्हारे चेहरे को सुंदर बना सकते हैं, बालों को सुंदर बना सकते हैं, वो भी केवल 12 घंटे के लिए, दिन भर के लिए। रात में जब सोओगे तो बाल बिगड़ जाएंगे, गाल बिगड़ जाएंगे, रूप बिगड़ जाएगा, मुंह धोगे सब बिगड़ जाएगा, फिर से सेटिंग, फिर से डेंटिंग पेंटिंग करनी पड़ेगी। शरीर को सुंदर बनाने के लिए ब्यूटी पार्लर के सेंटर खुले हुए हैं, जहां पर 300 रुपये फीस दो, 500 रुपये फीस दो, शरीर को सुंदर बनाने का ढोंग रचा जाता है। शरीर किसका सुंदर हो सकता है? क्या किसी का रंग बदल सकता है? कभी नहीं बदल सकता, ना उसका ढांचा बदल सकता है। लेकिन याद रखना, स्वभाव को सुंदर बनाने के लिए, चरित्र को सुंदर बनाने के लिए, कर्मों वाणी को सुंदर बनाने के लिए कोई भी दुनिया में ब्यूटी पार्लर की दुकान नहीं खुली है। अगर उसका दुकान कहीं है, सेंटर कहीं है, स्टेशन कहीं है, तो केवल वो Satsang ही है ब्यूटी पार्लर सेंटर, जहां पर जिंदगी को सुंदर बनाया जाता है। और जहां ये भी नहीं कहा जाता 300 शुल्क दो, 250 दो, 200 दो, 100 दो, यहां तो निःशुल्क मामला है, जितनी इच्छा हो उतना दक्षिणा दो, डिब्बे में दक्षिणा दे दो, आरती की थाल में दक्षिणा डाल दो, गुरु जी के चरणों में भेंट कर दो, और नहीं अच्छा है तो बिल्कुल फ्री में अपनी जिंदगी सुंदर बनाकर चले जाओ। ऐसे साधु संत को भी दक्षिणा देना चाहिए, ताकि वो तुम्हारी जिंदगी को सुंदर बनाने का अभियान जोर से चलाता रहे। जो तुम दक्षिणा देते हो उससे डीजल डाल करके तुम्हारे बैतूल में आता रहे। उसी दक्षिणा से वो गाड़ी की सर्विसिंग कराकर आपके हीवर खेड़े में दर्शन देता रहे। उसी दक्षिणा से साधु संत गुरु महाराज अपने शिष्यों की सेवा भी कुछ करते रहे। इसलिए साधु संत को भी दक्षिणा दिया करो और गौ सेवा के लिए भी दान दिया करो। हर आदमी गाय को नहीं पाल सकता है, लेकिन याद रखना, गाय को पालने के लिए एक उपाय और है।
सरकार अगर एक काम कर दे कि गाय का मूत्र जो है 10 रुपये लीटर खरीदा जाएगा और गाय का गोबर जो है 20 रुपये किलो लिया जाएगा, इतना लागू कर दे तो लोग गाय पाल लेंगे। अब दूध का सवाल नहीं, अब उसके मूत्र का सवाल खड़ा हो गया। तो लोग उसका मूत्र बेचेंगे, खूब पानी भी गाय को पिलाएंगे कि ज़्यादा पिए ज़्यादा मूत्र निकले। अगर 10 लीटर मूत्र आ गया तो 100 रुपये की ये हो गया। और गोबर अगर 24 घंटे में आ गया 20 किलो तो 400 का तो ये हो गया, तो 500 तो ये बने। हर आदमी गौ माता को पाल लेगा, इधर उधर घूमती मिल जाए तो पकड़ लाएगा अपने द्वार पर। खिलाड़ी काम करना चाहिए, लफड़ा काम खत्म कर दो। बस 20 रुपये किलो गोबर और 10 रुपये किलो मूत्र ये चालू कर दो, बस बात खत्म। गौशाला खोलने की जरूरत नहीं, हर आदमी जो है अपने अपने द्वार पर गाय बांध लेगा और बस। क्योंकि 500 रुपया का गाय का गोबर और गाय का मूत्र अगर 24 घंटे में तैयार होता है तो आदमी 200 रुपये का लेबर रख लेगा और कहेगा 300 फिर भी बचेंगे, दमादम सब गौशाला खुल गई, एक भी गाय भटकती नहीं मिलेगी। और उस गौमूत्र से दवाइयाँ बनाइए और उस गोबर से जो है जैविक खाद बना करके ऐसी फसल पैदा कीजिए कि उसका भी प्रचार कीजिए। जो जैविक खाद से पका हुआ गेहूं खाएगा उसको कैंसर नहीं होगा। और उस गेहूं का रेट है 100 रुपया किलो। फिर उधर से पैसा मारो खूब, खजाना भरो सरकार का। <laughs> हाँ, तरीका है, खिलाड़ी बन जाए नेता लोग। मैं इसलिए प्रवचन में बोलता हूं, कहीं सुन लेगा तो फट से लागू कर देगा। और जो दारू पीते हैं, दारू की दुकान बंद मत करो, ना ना। दारू पीने वालों का परमिट बना दो, कार्ड बना दो, कार्ड से जाकर दुकान पर दारू खरीदें, ठाठ से पिए, क्या डर डर के पीना है, पियो। लेकिन जिनका दारू पीने का कार्ड बनाओ उनका राशन कार्ड रद्द कर दो, बात खत्म हो गई। हाँ, क्योंकि सीधा सा सवाल है, जब दारू पीने भर के पैसे हैं तो राशन के लिए तो है ही है तुम्हारे पास, और पैसे नहीं तो दारू पीते क्यों, और पीते हो तो राशन कार्ड लेते क्यों? बस फटाक से काम हो जाएगा। अब कोई मुख्यमंत्री मिल जाए उसको चुपके सलाह दे दूं, मेरे पास है 100 सलाह है।